हम उन्हें अपना बनाए कैसे, वो हमें अपना समझते ही नहीं। जी हाँ, ये आजकल डिफरेंसेस हमें 2019 के Lok Sabha चुनाव आते ही समझ आने लगा है कि किस हिसाब से सत्ता करवट बदलती है और इस सत्ता को पाने के लिए कौन कब किससे जाकर के मिल जाता है, ये कुछ पता ही नहीं लग पाता। आदाब, Pal Pal News के न्यूज़ रूम में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ Nadeem Akram. 2019 का चुनावी बिगुल बज चुका है और उस चुनावी बिगुल के बजते ही यूपी में शनिवार के दिन जो कुछ हुआ उसकी तस्वीरें बिल्कुल ही उल्टी हो चली हैं। 2014 में उत्तर प्रदेश की सत्ता के दम पर भारतीय जनता पार्टी केंद्र की सत्ता में आई और उस लहर में उसे नाम दिया गया मोदी लहर, और उस मोदी लहर में उत्तर प्रदेश में तिहत्तर सीटें भारतीय जनता पार्टी ने अपने दम पर जीत हासिल कर ली और उस जीत हासिल करने के बाद केंद्र सरकार में सत्ता में उस पार्टी का राज हो गया जो गुजरात से निकल करके पांच बार के मुख्यमंत्री रहे narender modi जी। और narender modi जी गुजरात के मुख्यमंत्री पद को छोड़ते हुए देश के प्रधानमंत्री बने और फिर देश की सत्ता पर उनका कब्जा हो गया। और उन्होंने जो जो वादे 2019 से पहले हम लोगों से किए वो असल में धरातल पर जाते चले गए। खैर, पांच साल में जो कुछ भी बीता वो हमारे और आप लोगों के सामने है। और 2019 आते ही कैसे जब सपा बसपा का गठबंधन हो गया तो हर पार्टी इतना बौखला गई कि मानो जैसे पैरों तले जमीन खिसक गई, क्योंकि वोटों का ध्रुवीकरण करना भारतीय जनता पार्टी को आसानी से आता है और वोटों को किस तरीके से बांटा जा सकता है ये भी हमारी भारतीय जनता पार्टी को मालूम हो चला है। मैंने अभी आपसे खबर की शुरुआत से पहले एक बात कही थी, हम उन्हें अपना बनाए कैसे, वो हमें अपना समझते नहीं। जी हाँ, वर्डों पर गौर करिए, हम उन्हें अपना बनाए कैसे, वो हमें अपना समझते नहीं। कुछ दिनों पहले, कुछ महीने पहले 2018 में एक फिल्म आई थी मुल्क, और उस मुल्क में अगर आपको हिंदू मुस्लिम की राजनीति को समझना है तो ये फिल्म जा कर के देखिए, क्योंकि इस फिल्म में आपको समझ में आएगा। और लास्ट में जज का डायलॉग है, हिंदू मुस्लिम जब देश में ज़्यादा होने लगे तो समझ जाइएगा कि चुनाव करीब है। 2019 आया और ज़्यादा ही हिंदू मुसलमान का खेल हमारे सामने खेला जाने लगा। मुद्दे क्या हैं, उन मुद्दों पर पत्रकारिता का काम होता है, उन मुद्दों पर सरकार से जवाब मांगना, पर सरकार से जवाब मांगने के बजाय हमारी गोदी मीडिया उल्टे मुसलमानों को कटघरे में करने में लगी हुई है। उत्तर प्रदेश की राजनीति में सपा बसपा का गठबंधन सिर्फ मोदी की ही नींद नहीं उड़ा गया, वहां नींद उड़ गई हमारी गोदी मीडिया की, क्योंकि गोदी मीडिया जिस हिसाब से इस सपा बसपा गठबंधन के बाद अपनी रिपोर्टिंग कर रही है, उसने भारत को क्या पूरी पत्रकारिता को शर्मसार कर दिया है। निचले स्तर पर आकर के वो इतना गिर चुके हैं कि देश में कैसे समाज के नाम पर देश को बांटा जाता है, वो इन्हें अब अच्छे तरीके से मालूम हो चला है। आप लोगों के सामने एक आंकड़ा पेश करना चाहता हूं और उसके बाद मैं अपनी बात आप लोगों के आगे रखूंगा। पहले बड़े-बड़े चैनलों की हेडलाइन पर नजर डालिए जो सपा बसपा गठबंधन के बाद हम लोगों के सामने आए और जिसने निचले स्तर पर ला करके पत्रकारिता को खड़ा कर दिया। हमारा देश का सबसे बड़ा चैनल कहे जाने वाला आज तक, वो पूछता है सवाल, यूपी के मुसलमान किसे देंगे वोट? क्या मोदी की लुटिया, क्या मोदी की नाव डुबा देंगे मुसलमान? ये सवाल हमारे आज तक के टीवी एंकर मुसलमानों से पूछ रहे हैं, देश की जनता से पूछ रहे हैं। और मोदी मैजिक से घबराकर दुश्मनों का गठबंधन, ये हमारे जी न्यूज़ का हाल है। और मोदी के डर से जोड़ी एबीपी न्यूज़ ये सवाल देश की जनता से पूछ रहा है। और इसके बाद मोदी वर्सेस महागठबंधन, इन पत्रकार का तो क्या ही कहना, इतने उत्तेजित हो रखे हैं भारतीय जनता पार्टी के ताव में आकर के कि कब मुसलमान को अपने स्टूडियो में बैठा करके ही ये गालियां देने लगते हैं, इनका कुछ पता ही नहीं चल पाता, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में ये विलीन इतने हो चुके हैं कि इन्हें देश की जनता किस राह पर जा रही है वो नज़र नहीं आ रहा, सिर्फ नज़र आ रहा है तो देश का मुसलमान, जैसे देश के मुसलमान की वजह से ही इस देश की सत्ता टिकी हुई है। आप लोगों के सामने इसलिए पेश किए जा रहे हैं क्योंकि बार-बार इन टीवी चैनलों पर मुसलमानों के वोटों का ध्रुवीकरण दुनिया के सामने दिखाया जा रहा है। जो पत्रकार बैठ करके देवबंद जा करके लोगों से बात करते हैं, कुछ मुसलमानों को पकड़ करके और मुसलमानों से ये उगलवाने की कोशिश कर रहे हैं वहां पर कि क्या देश का मुसलमान प्रधानमंत्री narender modi को वोट देगा। और जब मुसलमान इस पर जवाब दे रहे हैं तो ये कहते फिर रहे हैं कि देख लीजिए कि देश का मुसलमान 2019 में प्रधानमंत्री narender modi को वोट नहीं देने वाला है। इनके लफ्ज़ों पर, इनके अल्फाजों पर अगर गौर किया जाए तो हिंदू वोटरों को एक तरफ करने की साजिश ये गोदी मीडिया ने सपा बसपा गठबंधन के बाद शुरू कर दी है और मुसलमानों को दो राहों पे ला करके खड़ा कर दिया है। और एक आंकड़ा जो सिर्फ हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, और धीरे-धीरे हर स्टेट के हिसाब से हम मुस्लिमों की वोटर लिस्ट निकालेंगे और कितने प्रतिशत आबादी किसकी कितनी है उसके बारे में आप लोगों के सामने पूरा डाटा एक सीरीज के तहत रखते जाएंगे, क्योंकि उन सीरीजों के तहत ही ये गोदी मीडिया बेनकाब होगी और उसी के ऊपर अब बात करना ज़रूरी हो चला है। तो आप लोगों के सामने बात करते हैं उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश में कुल 19.5% मुस्लिम आबादी है। अगर विधानसभा सीटों की बात की जाए तो 125 विधानसभा सीटें मुस्लिमों की जो आबादी है वहां पर बसी हुई है। और उसके बाद अगर लोकसभा सीटों की बात की जाए तो 27 लोकसभा सीटों पर मुस्लिम प्रतिशत आबादी है। और यही अगर हम बिजनौर जाते हैं तो बिजनौर में 38% मुस्लिम आबादी है, जहां से लोकसभा सांसद हैं भारतीय जनता पार्टी के। अमरोहा में 37% bjp के मौजूदा सांसद हैं। मुरादाबाद में 45%, वहां भी bjp के सांसद हैं। रामपुर में 49% और वहां भी bjp के सांसद हैं। अगर मेरठ जाते हैं तो मेरठ में कुल मुस्लिम प्रतिशत आबादी 31% है और उसके बाद मुजफ्फरनगर में 37%, कैराना में 39%। सिर्फ यहाँ पर आरएलडी की सरकार है जो अभी हाल ही में हुए उपचुनाव में जीत करके तबस्सुम बेगम आरएलडी की उम्मीदवार जीत करके संसद में पहुंची हैं। और इसके बाद सहारनपुर में 39%, संभल में 46, बहराइच में 35, बरेली में 34%, श्रावस्ती में 31% और नगीना में 42% मुस्लिम आबादी है। और इसके बाद शुरू हो जाता है हमारी गोदी मीडिया का खेल। डिफरेंसेस वाइज समझाया जा रहा है कि कहाँ पर कितनी मुस्लिम प्रतिशत आबादी है, कितने मुस्लिम लोग हैं जिनका ध्रुवीकरण, और वहाँ पर पूछ-पूछ करके जनता से बताया जा रहा है कि मुसलमान सपा को वोट देगा या बसपा को वोट देगा। ये डिसाइड करने वाली हमारी गोदी मीडिया कौन हो चली है जो मुसलमानों के वोटों का ध्रुवीकरण इस कदर 2019 में करने पर उतारू हो गई है कि उसने सब चीज़ को ताक पर रख करके सिर्फ ये देखना शुरू कर दिया है कि भारतीय जनता पार्टी की 2019 की सत्ता अगर बच सकती है तो वो मुसलमानों के दम पर ही बच सकती है, क्योंकि मुस्लिम ही वोटर हिंदुस्तान में विकसित है और मुसलमानों के ही वोट अगर मिलते हैं तो भारतीय जनता ही जीतेगी।
ये सिर्फ एक आंकड़ा छोटा सा उत्तर प्रदेश का आप लोगों के सामने रखा। 19% मुसलमानों की आबादी है और वहां पर अगर देखा जाए तो 81% सभी जातियों के लोग रहते हैं। उसमें दलित भी है, उसमें स्वर्ण भी है, उसमें सिख भी है। सभी समाज की बात यहाँ होनी चाहिए, पर बात हो रही है सिर्फ मुसलमानों की, क्योंकि मुसलमानों को नीचा दिखा करके ये बताया जा सके कि 2019 में मुसलमानों ने भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं दिया, या फिर एक साजिश के तहत ये बताने की कोशिशें की जा रही हैं कि अगर मुसलमानों का वोट बताया जाएगा तो इसका सीधा-सीधा फैक्ट हिंदू वोटरों पर पड़ेगा और हिंदू वोटर जब ये देखेगा कि भारतीय जनता पार्टी को मुसलमान वोट नहीं कर रहा है, वो सीधा-सीधा भारतीय जनता पार्टी को जा करके वोट डालेगा, जो 5 साल से भारतीय जनता पार्टी और गोदी मीडिया यहाँ गुल खिला रही है, उसके क्या ही कहने। और जो डिबेट हो रही है, भारत को ही नहीं पूरी पत्रकारिता को शक के दायरे में ला करके खड़ा कर दिया है। उन्होंने इस कदर उपद्रव मचा रखा है कि हर कोई पत्रकारों को शक की निगाहों से देखने लगा है। अगर मुसलमानों की छवि बिगाड़नी है तो ये इन लोगों के हाथ में है कि किसकी छवि बिगाड़नी है, किसकी बनानी है। ये वो आलम इस देश का हो चला है जहां पर मुसलमानों को सिर्फ कटघरे में ला करके खड़ा किया जा रहा है। सवाल पूछे जाते हैं कि मुसलमानों के मुद्दे क्या हैं। टीवी चैनलों पर बार-बार ये बताया जा रहा है कि ये ये मुद्दे मुसलमानों के हैं। क्या असल में मुद्दे, आप लोग भी एक बार इन चैनलों पर जो मुद्दे दिखाए जा रहे हैं, क्या ये असल में मुसलमानों के मुद्दे हैं भी या नहीं? बात कर रहे हैं मुद्दों के हिसाब से, तो पहले तौर पर इन्होंने 3 तलाक का मुद्दा दुनिया के सामने बताना शुरू किया और 3 तलाक मुसलमानों का सबसे बड़ा मुद्दा है। और दूसरा मुसलमानों का ही मुद्दा राम मंदिर का है। तीसरा गौरक्षा के नाम पर हिंसा, उर्दू टीचर की छटनी, इसलिए मुसलमान भारतीय जनता पार्टी से नाराज है क्या? मदरसों के मामले में दखल अंदाजी भारतीय जनता पार्टी खासकर सीएम योगी आदित्यनाथ की कुछ ज़्यादा ही चली, इसलिए भारत के मुसलमान मोदी जी से नाराज है। ये स्लग चलाए जा रहे हैं और बताया जा रहा है दुनिया को गला फाड़ फाड़ करके कि ये मुसलमानों के मुद्दे हैं और इसलिए भारतीय जनता पार्टी से मुसलमान खफा हैं। और फिर बात करते हैं शहरों के नाम बदले बदलने पर सियासत जो हुई है उससे भी मुसलमान भारतीय जनता पार्टी से खफा है। और अंत में हर दौर में सांप्रदायिक तनाव रहा है, हर दौर में हिंसाएं हुई हैं, हर दौर को हमने आसानी से परखा है और बारीकी से समझा और जाना है इसके पीछे सियासत का खेल। और अब ये बिल्कुल ही निचले स्तर पर जा चुका है और इतना ध्रुवीकरण मुसलमानों के वोटों का किया जा रहा है, उसका क्या ही कहना। ये मुद्दे हमारी गोदी मीडिया बता रही है गला फाड़ फाड़ करके कि ये मुसलमानों के मुद्दे हैं। असल में जो ये मुद्दे दिखा रहे हैं वो मुसलमानों के मुद्दे हैं ही नहीं। मुसलमानों का असली मुद्दा है कि हमें इस बार नेता नहीं चाहिए, हमें खुद अपनी लीडरशिप चाहिए, हमें इस देश में जो हिस्सा मिलना चाहिए वो सबसे पहले हमें हमारा हिस्सा दिया जाए और इस देश में हमें पूरे तरीके से हिस्सेदारी दी जाए। दूसरा मुद्दा रोज़गार का है, शिक्षा का है, क्योंकि हर कोई जानता है कि रोज़गार के मामले में मुसलमान सबसे पिछड़ा हुआ है और शिक्षा के माध्यम में सबसे निचले स्तर पर आकर के खड़ा हुआ है। पर कभी इन पाँच सालों में भारतीय जनता पार्टी ने इन मुद्दों को जानने की कोशिश करी क्या कितना मुस्लिमों को दबाया जा रहा है? इन मुद्दों पर कभी कोई बात नहीं हुई। तीन तलाक के मुद्दों पर आकर के हमें उलझा दिया। ऐसी ही तमाम खबरें लेकर के मैं आपके सामने हाजिर होता रहूँगा। आपको ये खबर कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आकर के अपनी राय दीजिए। अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए। अगर ये वीडियो आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।